तो आप जो देख रहे हैं, ये है चंदन का छः साल का पेड़। तो मैं एक चंदन के ऊपर सीरीज़ बनाने वाला हूँ, जिसमें चंदन के बारे में आपको अलग अलग जानकारी मिलेगी, जिसमें चंदन कब लगाना चाहिए, उसकी कीमत क्या होती है, फ़र्स्ट कौन सा लगाना चाहिए अलग अलग तो उसमें से कुछ वीडियो मैंने यूट्यूब पर मेरे चैनल पर अपलोड भी किए तो आप जाकर वो देख सकते हो। तो आज हम चर्चा करेंगे, मैंने चंदन क्यों लगाया है। तो पहली बात तो ये है कि चंदन का जो हमें इनकम मिलेगा, वो कब मिलेगा? जब उसमें हार्टवुड तैयार होगा और जब हम उसको बेचेंगे। तो इसको बेचने के लिए या हार्टवुड तैयार होने के लिए आठ साल से दस साल से ज़्यादा टाइम लगता है, समय लगता है। हमने एक वीडियो में देखा है कि छः साल का पेड़ हो चुका है, लेकिन उसमें अभी तक हार्टवुड तैयार नहीं हुआ है। तो इसी कारण बहुत सारे किसान है चंदन लगाने से डरते हैं और दूसरा एक डर रहता है कि चंदन चोरी हो जाता है। तो हमने उस पर भी चर्चा की है कि चंदन क्यों चोरी हो जाता है, क्योंकि आप एक दो पेड़ ही लगाते हो खेती के छोर पर और उसकी सुरक्षा भी नहीं रखते हो तो चोरी हो गई क्योंकि उसकी डिमांड ही उतनी ज़्यादा है। तो ऐसे बहुत सारे और एक ख़तरा है, वो ख़तरा नहीं है लेकिन लोगों के मन में रहता है कि चंदन के पेड़ पर सांप रहते हैं। तो मैंने पहले एक वीडियो बनाया कि चंदन के पेड़ पर कोई सांप नहीं रहता है। तो ये बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिसके कारण बहुत सारे किसान चंदन लगाने से डरते हैं। तो अब डर के कारण कोई चंदन लगाता नहीं है। अब कोई चंदन लगाएगा नहीं तो फ़ायदा और नुकसान समझ में नहीं आएगा। तो इसलिए मैंने क्या किया है कि कोई तो भी ऐसा आदमी होना चाहिए कि जिसने उस चीज़ का अनुभव लेना चाहिए। तो इसलिए मैं, मैंने सोचा कि चलो मैं इस जो हमारा जो भाग है, आसपास के जो शहर है या विलेजेस है, खेड़े गाँव है, तो वहाँ के लिए मैं एक उदाहरण बनना चाहता हूँ कि चंदन लगाना चाहिए या नहीं। अगर मुझे अभी छः साल हो चुके हैं चंदन लगाने लगाने के बाद, अभी बारह साल बाद मैं कुछ पेड़ जब उसमें हार्टवुड होगा तो बेचूँगा, तब मुझे पता चलेगा कि इसमें कितना फ़ायदा है या जो यूट्यूब पर बड़ी बड़ी बातें चलती है कि इतना फ़ायदा है। अभी बेचने के बाद समझ में आएगा कि सच में फ़ायदा है या नहीं। हाँ, फ़ायदा तो है, लेकिन जितना बताते हैं यूट्यूब पर उतना होगा या नहीं मालूम नहीं, क्योंकि अभी बोलते कि एक पेड़ पाँच लाख में जाएगा, दो लाख में गया तो भी फ़ायदा ही होगा। वो तो अगर सौ पौधे लगाए तो बारह साल के बाद अगर एक पौधा एक लाख में भी जाता है तो एक वन करोड़ रुपीस के उसकी कीमत हो जाएगी बारह साल में, तो बहुत ज़्यादा है। लेकिन मैंने क्या सोचा है कि वो जब मिलेगा तब मिलेगा, देखेंगे। लेकिन अब मुझे अगर इनकम मिला है तो कम से कम जो ये आसपास के जो किसान हैं वो आगे लगाएंगे। तो इसलिए मैंने कुछ ना कुछ अलग सोचा कि चलो मैं इसकी शुरुआत कर देता हूँ और इसलिए मैंने चंदन लगाया है। अभी चंदन काफ़ी अच्छे बढ़ भी रहे हैं। अगर मुझे कुछ नहीं मिला या चोरी, मेरे तो चोरी होगी ही नहीं, क्योंकि मैंने एक प्लान किया है। मैंने थोड़े थोड़े पौधे लगाए, जैसे अभी ये बड़ा पौधा है तो ऐसे बीस है, ये छोटे हैं तो ये तीस चालीस है, इससे और छोटे हैं, कुछ बड़े हैं जैसे आगे दिख रहे हैं। तो एक साथ तो मेरे सब पौधे पेड़ नहीं बढ़ेंगे। तो sandalwood जब तैयार होगा तो मैं इसके लिए सुरक्षा का इंतज़ाम करूँगा पूरा, ताकि इसको, इसकी चोरी ना हो जाए। और मुझे जब मैं बेचूँगा इसको, तब मुझे कितना पैसा आएगा ये मैं बाकी लोगों के साथ बताऊँगा। तब जाके लोग, लोगों को समझ में आएगा कि सच में इनमें इनमें पैसा है और चंदन लगाना फ़ायदे की बात है। वैसे फ़ायदे की बात है, लेकिन किसान यही मैंने जो चर्चा की उस पर डरता रहता है। तो इसलिए मैं अभी एक उदाहरण बनूँगा कि चंदन लगाना चाहिए या नहीं। अगर मुझे कुछ नहीं हुआ तो वो भी मैं कह सकता हूँ कि आप मत लगाइए, मैंने लगाया है और मुझे ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, मैं बता सकता हूँ। अभी मेरा तो कोई नुकसान ही नहीं होगा क्योंकि मैंने एक पूरे खेती के छोर पर लगाए। तो मैं बार बार यही कहता हूँ कि आपको अगर चंदन लगाना है तो खेती के छोर पर लगाए, ताकि बाद में जाकर आपको कोई परेशानी भी होगी, वैसे होगी ही नहीं, मुझे पूरा विश्वास है। आप जो मेहनत करते हैं उसका फल मिलेगा और चंदन की सच में कीमत है। यूट्यूब पर चाहे कितने भी बोलो, लेकिन कीमत चंदन की है, उसकी डिमांड है। ये आयुर्वेदिक भी पौधा है, इसकी जो सुगंध है उसकी भी, इनके अंदर जो हार्टवुड होता है उसकी जो सुगंध होती है उसकी बहुत डिमांड है इंटरनेशनल लेवल पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी है। तो चंदन लगाने के बाद अब जब मेरा चंदन बेचूँगा मैं, तब कहूँगा कि आप भी चंदन लगाओ। अगर नहीं कुछ हुआ तो मैं बोल सकता हूँ कि मैंने किया है, आप मत कीजिए। तो इसलिए मैंने चंदन की, चंदन के पौधे लगाए, अभी कुछ अच्छे पेड़ हो चुके हैं। और वैसे भी मुझे पेड़ लगाने का शौक ही है, तो ये शौक भी हो रहा है, बाद में पैसा भी मिलेगा और नाम तो मिलता ही है। तो बस यही कहना चाहता हूँ, इसलिए मैंने आज चंदन लगाया है।